सरदियों में अखरोट खाने के इतने सारे फ़ायदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। अगर सूखे मेवे यानी ड्राई फ्रूट्स की करें तो यह हर प्रकार से हमें फ़ायदा ही पहुंचाते हैं। ड्राई फ्रूट्स को अपनी डाइट में शामिल करने न केवल हमारी सेहत ही अच्छी रहती है, बल्कि यह हमारे कई प्रकार की बीमारियों से भी बचाए रखता है। इन्हीं ड्राई फ्रूट्स में से एक है अहम यानी कि walnut, जिसको हम अखरोट कहते हैं। अखरोट न सिर्फ दिल और दिमाग के लिए फ़ायदेमंद है, बल्कि इसका सेवन हमारी पूरी हेल्थ को मेंटेन रखने में मददगार है। अखरोट स्वादिष्ट होने के साथ ही कई गुणों से भरपूर है। इसे एनर्जी का पावर हाउस भी कहा जाता है। Friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ अखरोट खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, क्या-क्या नुकसान होते हैं, इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, अखरोट खाने का सही तरीका क्या है, एक दिन में हमें कितने अखरोट खाने चाहिए। तो फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। अखरोट एक नट होता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण इसे नट्स की श्रेणी में सबसे पहले नंबर पर रखा गया है। अखरोट के पेड़ का वैज्ञानिक नाम जुगेलस जीनस है। अखरोट खाने में जितना टेस्टी होता है उतना ही हेल्दी भी। इस ड्राई फ्रूट्स में calcium, magnesium, potassium, zinc, iron, phosphorus और कॉपर जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। अखरोट आपको स्वस्थ रखता है, कई प्रकार की बीमारियों से बचाता है। इसमें मौजूद vitamin C, vitamin A, vitamin B twelve, vitamin E, vitamin K, vitamin B six, thiamine, niacin, riboflavin, folate आपके बहुत ही लाभदायक होते हैं। साथ ही इसमें पाए जाने वाला कैरोटीनॉइड्स भी आपकी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। इसके अलावा अखरोट में प्रचुर मात्रा में डाइटरी प्रोटीन और डाइटरी फाइबर होता है। फ्रेंड, चलिए आइए अब बात कर लेते हैं अखरोट खाने के पंद्रह बड़े फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, डायबिटीज़ में लाभदायक। यदि आप ब्लड शुगर या डायबिटीज़ से बचना चाहते हैं तो भीगे हुए अखरोट खाने से आपको इसमें फ़ायदा पहुंच सकता है। बहुत सारे अध्ययन में इस बात का पता चला है कि जो व्यक्ति रोज़ाना दो से तीन चम्मच अखरोट खाता है उसमें टाइप टू डायबिटीज़ होने का खतरा अन्य लोगों के मुकाबले कम हो जाता है। अखरोट के द्वारा ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में हेल्प मिलती है, इससे डायबिटीज़ का खतरा कम हो जाता है। नंबर टू, हड्डियों को मजबूत बनाए। अखरोट आपकी हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। अखरोट में ऐसे कई घटक और प्रॉपर्टीज़ मौजूद होते हैं जो आपकी हड्डियों और दांतों को मजबूती प्रदान करते हैं। अखरोट में मौजूद अल्फा लिनोलेनिक एसिड हड्डियों को मजबूती देने में सहायता करता है। साथ ही अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाया जाता है जो सूजन को भी दूर करने में मदद करता है।
नंबर थ्री, इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक। अखरोट आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने में सहायक होता है। अखरोट में प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं, जो आपके इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। आपको कई बीमारियों से बचाए रखने में मदद करता है। इसीलिए अगर आप खुद को बीमारियों से बचाए रखना चाहते हैं, अखरोट को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। नंबर फोर, पाचन में सहायक। अखरोट में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जिसके द्वारा आपका पाचन सिस्टम दुरुस्त रहता है। जैसा कि हम जानते हैं कि पेट को सही रखने और कब्ज से बचने के लिए फाइबर युक्त चीज़ों का सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है। यदि ऐसे में आप रोज़ाना डाइट में भीगे हुए अखरोट शामिल करते हैं तो आपका पेट भी ठीक रहता है और कब्ज की समस्या दूर रहेगी। नंबर फाइव, दिल को रखे स्वस्थ। अखरोट आपके दिल को भी स्वस्थ रखने में हेल्प करता है। इसमें प्रचुर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मौजूद होता है, जो आपके दिल के लिए लाभदायक होता है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी होती है, उन्हें भी अखरोट फ़ायदेमंद होता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड शरीर से बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करके गुड कोलेस्ट्रॉल के निर्माण में सहायता करता है, जो दिल के लिए लाभकारी है। नंबर सिक्स, वज़न कम करने में सहायक। अखरोट वज़न कम करने में काफ़ी मददगार होता है और यह शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और आपके शरीर से एक्स्ट्रा फैट को कम करने में मदद करता है। अखरोट में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, कैलोरी मौजूद होती है, जो आपके वज़न को नियंत्रित रखने में सहायक होती है। नंबर सेवन, कैंसर का खतरा करे कम। कई अध्ययनों से ये बात पता चली है कि अखरोट कैंसर के खतरे को कम करने में सहायक होता है। अखरोट खाने से breast cancer, prostate cancer, colorectal cancer जैसी खतरनाक बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। अखरोट में पॉलीफेनॉल, इलागिटेनिन्स मौजूद होते हैं, जो आपके अनेक प्रकार के कैंसर के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने में सहायक होते हैं। नंबर एट, तनाव करे कम, नींद बनाए बेहतर। अखरोट का सेवन करने से आपका तनाव, स्ट्रेस तो कम होता ही है, साथ ही अच्छी नींद भी आती है। अखरोट में मौजूद मेलाटोनिन एक बेहतर नींद लाने में सहायता करता है। इसके अलावा अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है, जो आपके ब्लड प्रेशर को संतुलित करके आपको तनाव से राहत दिलाता है। नंबर नाइन, प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए लाभकारी। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए भी अखरोट का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। अखरोट में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड महिला के गर्भ में पल रहे बच्चे के दिमागी विकास में हेल्प करता है। अखरोट माँ और बच्चे दोनों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान कुछ भी खाने पीने से पहले डॉक्टर से उसकी मा, सही मात्रा के बारे में ज़रूर सलाह लें। नंबर टेन, मस्तिष्क के लिए फ़ायदेमंद। अखरोट ब्रेन फंक्शन के लिए काफ़ी लाभकारी होता है।
अखरोट में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड मस्तिष्क के कार्य यानी ब्रेन फंक्शन पर एक फ़ायदेमंद प्रभाव डालता है। इसके अलावा अखरोट में पॉली अनसेचुरेटेड फैट पाया जाता है, जो आपकी याददाश्त बढ़ाने में आपकी हेल्प करता है और आपके डिप्रेशन को कम करता है। नंबर इलेवन, स्पर्म हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद। भीगा हुआ अखरोट खाने से आपकी सेहत को अच्छी तरह अच्छी रहती है, साथ ही स्पर्म हेल्थ फर्टिलिटी में भी बेहतर बनाए रखता है। जो पुरुष अखरोट का सेवन करते हैं उनके शरीर में बहुत स्पर्म की गतिशीलता, स्पर्म का शेप और सब कुछ बेहतर होता है उन पुरुषों की तुलना में जो अखरोट का सेवन नहीं करते हैं। नंबर ट्वेल्व, पेट के लिए लाभदायक। अखरोट पेट को स्वस्थ रखने में सहायक होता है। इनके द्वारा अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा मिलता है। इससे आंतों को हेल्दी बनाए रखने में सहायता मिल सकती है। नंबर थर्टीन, हाई बीपी में मददगार। अखरोट हाई ब्लड प्रेशर में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हाई बीपी होने पर हृदय संबंधी रोग होने का खतरा रहता है। हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी को दूर करना आवश्यक है। इसके लिए अखरोट का सेवन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। शोध में एक बात सामने आई है कि अखरोट के सेवन से हाई बीपी को कम किया जा सकता है। नंबर फोर्टीन, पित्त की पथरी में फ़ायदेमंद। पित्त की पथरी में भी अखरोट का सेवन करने से लाभ होता है। अखरोट में मौजूद अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, फाइबर तथा मिनरल पित्त की पथरी से छुटकारा दिलाने में मददगार हो सकते हैं। इसलिए पित्त की पथरी होने पर आप अखरोट का सेवन कर सकते हैं। नंबर फिफ्टीन, बढ़ती उम्र को रोकने में सहायक। अखरोट का सेवन बढ़ती उम्र के प्रभाव को कम करने के कार्य में भी मदद कर सकता है। अखरोट में विटामिन ई पाया जाता है जो त्वचा की नमी को बरकरार रखता है, रूखेपन से छुटकारा दिलाता है। त्वचा प्रसाधनों से इसका यूज़ होता है। अखरोट खाने का सही तरीका क्या है? इसे भिगाने से इसकी गर्मी कम होती है और जिन लोगों को पाचन कमज़ोर है वे भी इसे आसानी से खा पाते हैं। सुबह खाली पेट आप भीगे हुए अखरोट खाते हैं तो दिन भर के लिए आपकी एनर्जी बनी रहती है। आप इसे रात के समय भी खा सकते हैं। इसमें मौजूद मिनरल्स अच्छी नींद लाने में मदद करते हैं। दिन में कितना अखरोट खाना चाहिए? आपको एक दिन में एक मुट्ठी यानी करीब 28 ग्राम अखरोट खाने चाहिए। चलिए ये बात कर लेते हैं किन लोगों को अखरोट का सेवन नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को नट्स से एलर्जी है उन्हें अखरोट का सेवन नहीं करना चाहिए। अखरोट खाने के बाद सांस लेने में दिक्कत, पित्ती या रैशेस होने का तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। बच्चों को अखरोट के टुकड़े नहीं खाने चाहिए। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर है उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को पेट से जुड़ी कोई बीमारी जैसे अल्सर, एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को किडनी में स्टोन हो चुका है उन्हें इस अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को पाचन से जुड़ी समस्या है उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को मुंह, जीभ, गले में छाले या उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों की तासीर गर्म है उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को कफ की शिकायत है उन्हें अखरोट नहीं खाना चाहिए। अस्थमा के मरीजों को भी अखरोट नहीं खाना चाहिए।
लेते हैं अखरोट खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। बहुत ज़्यादा अखरोट खाने से आपका पेट खराब हो सकता है, जिससे दस्त, पेट फूलना, पेट दर्द जैसी समस्याएं हो सकती हैं। वे ऑक्सालेट होने के कारण गुर्दे की पथरी बनाने में भी मदद कर सकते हैं। अगर आपको नट से एलर्जी है तो सावधान रहें, क्योंकि अखरोट एलर्जी का कारण बन सकता है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.